आज मैं बनाओंगी आलू के पराठे और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें यहां पर मैंने मीडियम साइज के चार से पांच आलू लेकर उनको बॉइल करके मेश कर लिया था अब इसमें क्वाटर कप पुदीना डालेंगे आधा कप हरा धनिया आधा कप चॉप की हुई शिम्ला मिर्च और दो चॉप की हुई हरी मिर्चे नमक डालेंगे हस्पेजाइका एक टीस्पून लार मिर्चो का पाउडर डालेंगे एक टीस्पून जीरा दो टीस्पून दनिया का पाउडर अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर मैंने एक पेड़ा लिया है और आटा मैंने वही यूस किया है जो घर पर रोटी के लिए करते हैं अब इसमें आलू का मसाला डालेंगे जो हमने पहले तयार कर लिया था तोड़ा सा उपर से चाट मसाला डालेंगे आप चाहें तो ना डालें और अगर आप चाहें तो आलू के मसाले में ही चाट मसाला डाल कर मिक्स कर दें अब वापस से इसका पेड़ा बना कर इसको अच्छे से बेल लेंगे अब इस पराटे को मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे थोड़ी थोड़ी देर बाद इसकी साइड चेंज कर देंगे ताके ये जलना जाए थोड़ा सा ओईल लगाएंगे ओईल मैंने कम रखा है क्योंके इसमें एंड में बटर जाएगा पराटा हमारा तयार हो चुका है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है अब हम इसमें उपर से थोड़ा सा बटर लगा देंगे अब मैं इसको रायते के साथ सर्फ करूँगी रायते के साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आप चाहें तो रायता बना लें अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दे और अगर आप महंदी में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे दूसरे चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर कर दे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा झाल